हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studyourlife में। तो अभी हमारा चल रहा है Dirishti General Knowledge का बुक, जिसमें हमारा worldgeography चल रहा है। तो worldgeography में आज हम इससे पहले वाले वीडियो में हम पढ़े थे उत्तरी अमेरिका की प्रमुख नदियाँ पढ़े थे, महत्वपूर्ण झील को पढ़े थे। आज पढ़ेंगे उत्तरी अमेरिका के जलवायु के बारे में। तो जो आज का टॉपिक है वो उत्तरी अमेरिका की जलवायु के बारे में। तो चलिए बिना देर किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज जो हमारा टॉपिक है जलवायु, इसके प्रति उत्तरी भागों को छोड़कर संपूर्ण उत्तरी अमेरिका ग्रीष्म ऋतु में गर्म रहता है, प्रायः ग्रीष्म ऋतु में वर्षा होती है। उत्तरी अमेरिका में क्या होता है कि वर्षा जो होती है वो ग्रीष्म ऋतु में ही ज़्यादातर होती है। उत्तरी अमेरिका के दक्षिण पूर्वी तट पर उष्णकटिबंधीय चक्रवात का प्रभाव रहता है, जिसे हरिकेन व टोर्नेडो कहते हैं। तो हरिकेन और टोर्नेडो कहाँ का है? तो उष्णकटिबंधीय उत्तरी अमेरिका का है। तो इसे आप लोग याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद लैब्राडोर ठंडी जलधारा व गल्फ स्ट्रीम गर्म जलधारा न्यूफाउंडलैंड के समीप मिलती है। लैब्राडोर की ठंडी जलधारा और गल्फ स्ट्रीम कहाँ मिलती है? तो न्यूफाउंडलैंड के पास जाके मिलती है, जिसमें यहाँ कोहरा, जिसको धुंध कहते हैं, की स्थिति बनी रहती है, जहाँ प्लावकों की अधिकता होने से मछलियों के लिए अनुकूल स्थिति बनी रहती है। ग्रैंड बैंक मत्स्य क्षेत्र यहीं अवस्थित है। शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान को प्रेरी कहते हैं। तो शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र के घास के मैदान को किस नाम से जानते हैं? तो प्रेरी के नाम से जानते हैं। उसके बाद है जो गेहूं, कपास, मक्का, गन्ना, धान की कृषि की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। जमैका केले के लिए एवं क्यूबा चीनी के लिए उत्पादन में विश्व की प्रसिद्ध है। क्यूबी को ची-, क्यूबा, क्यूबा को चीनी का कटोरा भी कहा जाता है। क्यूबा को किस नाम से, इसका उपनाम क्या है? तो चीनी का कटोरा किसको कहा गया है? क्यूबा को कहा गया। और विश्व में सबसे ज़्यादा चीनी का उत्पादक कहाँ होता है? तो क्यूबा में ही होता है। ठीक है, उसके बाद है अमेरिका मूल निवासियों में रेड इंडियन, एस्किमो, यून्यूट शामिल हैं। तो अमेरिका के जो मूल निवासी है वो कौन है? रेड इंडियन, एस्किमो, यूनिट शामिल हैं। उत्तरी अमेरिका में टुंड्रा जलवायु में रहने वाले को एस्किमो बर्फ के घर बनाते हैं, जिसे इग्लू कहते हैं। तो इस इग्लू के बारे में हमने पढ़ा था कि कैसा घर होता है, ये बर्फ का बना होता है और ये एस्किमो के लिए इस, इसमें एस्किमो जनजाति के लोग रहते हैं। इनका जीवन यापन शिकार पर निर्भर होता है। यह सील मछलियों का शिकार करते हैं, साथ ही उनकी हड्डियों की नाव बनाते हैं जिसे कायक कहते हैं। एस्किमो रेडियर कुत्ते का प्रयोग स्लेज गाड़ी को खींचने में करते हैं। ठीक है, अब है महत्वपूर्ण देशों से संबंधित अन्य तथ्य। तो सबसे पहले है संयुक्त राज्य अमेरिका के बारे में, इसको पढ़ते हैं हम। तो 50 राज्यों से मिलकर बना संयुक्त राज्य अमेरिका विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से रूस, कनाडा के बाद तीसरा सबसे बड़ा देश है।
तो सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो वो है रूस, क्षेत्रफल की दृष्टि से। उसके बाद कनाडा और तीसरा कौन सा है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका। जनसंख्या की दृष्टि से इसका चीन और भारत के बाद तीसरा स्थान है। कुछ स्रोतों में क्षेत्रफल की दृष्टि से रूस, कनाडा के बाद चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका क्रमशः तीसरे और चौथे स्थान पर है। कैलिफोर्निया की घाटी, बिलमाडो की घाटी और प्यूजेट साउंड बेसिन आदि संयुक्त राज्य अमेरिका की प्रमुख घाटियाँ तथा स्नेक, कोलंबिया व कोलोराडो की प्रमुख नदियाँ हैं। उटाह प्रांत में खारे पानी की ग्रेट साल्ट लेक स्थित है। संयुक्त राज्य अमेरिका के सबसे उपजाऊ मैदान का विकास मध्यवर्ती निम्न भूमि में हुआ है, जिसे ओजार्क पठार या ओजीता उच्च भूमि कहते हैं। विश्व की सर्वाधिक कृषि योग्य भूमि अमेरिका में पाई जाती है। तो पूरे विश्व में सर्वाधिक कृषि भूमि कृषि योग्य भूमि जो है वो कहाँ है? तो सबसे ज़्यादा वो है अमेरिका में। उसके बाद है विश्व में कुल सिंचित कृषि भूमि की दृष्टि से भारत चीन के पश्चात संयुक्त राज्य अमेरिका तीसरे स्थान पर है, जहाँ मक्का, गेहूँ, जौ और संयुक्त राज्य अमेरिका की प्रमुख फसलें हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रमुख लोहा खनन क्षेत्र सुपीरियर झील प्रदेश है। यहाँ मेसाबी रेंज तथा मिशिगन प्रमुख लौह खाने हैं। पिट्सबर्ग को विश्व के लौह इस्पात की राजधानी के रूप में जाना जाता है। तो विश्व के लौह इस्पात की राजधानी किसको जाना जाता है? तो पिट्सबर्ग को। उसके बाद है वहीं न्यूयॉर्क, फिलाडेल्फिया, बाल्टीमोर जलयान उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। कैलिफोर्निया राज्य का लॉस एंजिल्स हॉलीवुड नगरी के रूप में प्रसिद्ध है। अब है अमेरिका का एक्रोन एवं सिंथेटिक रबर टायर बनाने का विश्व का सबसे बड़ा केंद्र है। संयुक्त राज्य अमेरिका का सेंट लुइस मक्के की विश्व की सबसे बड़ी मंडी है। सैन फ्रांसिस्को शहर में स्थित सोता कोलारा वैली को सिलिकॉन वैली कहते हैं। सिलिकॉन वैली से किसको कहते हैं? सैन फ्रांसिस्को शहर में स्थित है कौन सा? सोता कोलारा वैली। इसको हम लोग सिलिकॉन वैली के नाम से भी जानते हैं। उसके बाद है कनाडा। ये सब उत्तरी अमेरिका में आता है। कनाडा जो है उत्तरी अमेरिका के क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश होने के साथ साथ रूस के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश है। उनचास डिग्री अक्षांशीय रेखा संयुक्त राज्य अमेरिका से इसकी दक्षिणी सीमा निर्धारित कर निर्धारित करती है। कनाडा के आंतरिक मैदान शीतोष्ण कटिबंधीय घासों से आच्छादित है, जिन्हें प्रेरी मैदान भी कहते हैं। यहीं पर गेहूं का सबसे बड़ा मंडी विनिपेग अवस्थित है।
कनाडा के अधिकांश भाग क्षेत्रों में शंकुधारी वनों का विस्तार है। यही कारण है कि विश्व की सर्वाधिक मुलायम लकड़ियाँ इन्हीं वनों में प्राप्त की जाती है। कनाडा का मॉन्ट्रियल शहर कागज उद्योग के प्रमुख केंद्र होने के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय नागर विमानन संगठन, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं आई सी ए ओ, का मुख्यालय भी है। तो अंतर्राष्ट्रीय नागर विमानन संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में, जो कागज उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। इसे याद रखेंगे। उसके बाद है कनाडा अखबारी कागज के उत्पादन में विश्व में अग्रणी है। कनाडा के वनों में काम करने वाले लोगों को लंबरजैक लंबरजैक कहते हैं। कनाडा विश्व में यूरेनियम का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है। यहाँ की सुलिवान खान विश्व की सबसे बड़ी सीसा जिंक की खान है। कनाडा का अल्बर्टा पेट्रोलियम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है। वुड बफेलो नेशनल पार्क कनाडा के अल्बर्टा शहर में स्थित है। वुड बफेलो नेशनल पार्क कहाँ है? कनाडा के अल्बर्टा शहर में स्थित है। अब है कैरेबियन द्वीप समूह के बारे में, इसको पढ़ते हैं। नोट में दिया हुआ है कैरेबियन द्वीप समूह मैक्सिको के पूर्व तथा दक्षिणी अमेरिका के उत्तर में अटलांटिक महासागर में स्थित है, जिनमें Cuba, Bahamas, Jamaica, Barbados, Trinidad एवं टोबैगो आदि देश शामिल है। क्यूबा को एंटीलीज का मोती कहा जाता है। तो ये था हमारा कैरेबियन द्वीप के बारे में पढ़ा। आप पढ़ेंगे दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप के बारे में। तो दक्षिणी अमेरिका का अधिकांश विस्तार कहाँ है? दक्षिणी गोलार्ध में, और मकर रेखा इसके मध्य भाग से होकर गुजरती है। यह पनामा नहर द्वारा मध्य व उत्तरी अमेरिका से अलग होता है। तो उत्तरी अमेरिका से दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप कैसे अलग होता है? पनामा नहर द्वारा। ठीक है, उसके बाद है यहाँ महाद्वीप विश्व का चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप है। ये जो है विश्व का चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप है। और दक्षिणी अमेरिका, मध्य अमेरिका, मैक्सिको तथा कैरेबियन द्वीप समूह को सम्मिलित रूप से लैटिन अमेरिका कहते हैं। दक्षिण अमेरिका के दक्षिणी भाग में टियारा डेल फ्यूगो द्वीप स्थित है, जिस पर दक्षिणी अमेरिका का दक्षिणतम बिंदु, जिसे केप हॉर्न या हॉर्न अंतर्द्वीप स्थित है। केप हॉर्न या हॉर्न अंतर्द्वीप दोनों एक ही नाम है। ये कहाँ स्थित है? तो अमेरिका के दक्षिणतम बिंदु में। टियारा डेल फ्यूगो द्वीप मैगलन जलसंधि द्वारा दक्षिणी अमेरिका की मुख्य भूमि से अलग होता है। प्रशांत महासागर में स्थित गालापागोस द्वीप इक्वाडोर के अधिकार क्षेत्र में तथा दक्षिण अटलांटिक महासागर में स्थित फॉकलैंड द्वीप, जो यूनाइटेड किंगडम का अधिकार है, जिसपे दक्षिण अमेरिका के प्रमुख द्वीप हैं। उसके बाद है दक्षिणी अमेरिका को भौगोलिक विशेषताओं के आधार पर चार भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। पहला है पश्चिमी तटीय मैदान दक्षिणी अमेरिका का। तो महाद्वीपीय के पश्चिमी भाग में उत्तर से दक्षिण दिशा में प्रशांत महासागर के तट के सहारे निम्न भूमि के रूप में एक संकरे तटीय क्षेत्र का विस्तार है। यह तटीय क्षेत्र उत्तरी भाग में कम किंतु दक्षिणी भाग में अधिक चौड़ा है। इसी भाग में दक्षिण अमेरिका का मरुस्थलीय क्षेत्र अटकामा स्थित है। क्या है? अटकामा कहाँ स्थित है? दक्षिणी अमेरिका के मरुस्थलीय क्षेत्र में। अब है दूसरा पश्चिमी पर्वतीय क्षेत्र, जिसको एंडीज पर्वत भी कहते हैं। तो महाद्वीप के पश्चिमी भाग में एंडीज पर्वत का विकास हुआ है, जो उत्तर से दक्षिण दिशा में फैला है। यह विश्व की सबसे लंबी तथा हिमालय के बाद दूसरी सबसे ऊंची नवीन पर्वत श्रेणी है। बोलीविया की राजधानी ला पाज विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है। तो बोलीविया की राजधानी कहाँ है? इसे दो क्वेश्चन बन जाएगा, ला पाज, और यह क्या है? विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राजधानी है। तो दो क्वेश्चन इससे आपको याद हो जाएगा। अब अगला है मध्यवर्ती मैदान। इसी मैदानी क्षेत्र में ओरिनोको, अमेज़न और प्लाटा, जिसको पराना या पराग्वे, उरुग्वे व इनकी सहायक नदियां भी सम्मिलित तंत्र है, जैसी महत्वपूर्ण नदियां का प्रवाह होता है कहाँ? मध्यवर्ती मैदान के भाग में। उसके बाद है पूर्वी उच्च भूमि। इस उच्च भूमि का विकास उत्तरी क्षेत्र में गुआना का पठार तथा पूर्वी क्षेत्र में फैले ब्राजील के पठार के रूप में हुआ है। दक्षिणी अमेरिका के दक्षिणी भाग में पूर्वी उच्च भूमि का विकास पेटागोनिया पठार के रूप में हुआ है। वेनेजुएला के दक्षिण पूर्वी भाग में स्थित गुआना पठार में विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात एंजल स्थित है, जो कैरोनी नदी, जो कुछ स्रोतों में कैरो है, की सहायक नदी चुरून पर अवस्थित है। कैरोनी नदी ओरिनोको नदी की सहायक नदियां हैं। कैरोनी नदी किसकी सहायक नदियां हैं? तो ओरिनोको नदी की सहायक नदियां कैरोनी है। अब है दक्षिण अमेरिका की प्रमुख नदियां और उसकी विशेषताएं। तो दक्षिण अमेरिका की पहली नदी जो है उसके बारे में पढ़ते हैं, तो ये है अमेजन और इसकी विशेषताएं हैं, यह अफवाह क्षेत्र व जल आयतन की दृष्टि से विश्व की सबसे बड़ी और दूसरी सबसे लंबी नदी है। इसका बेसिन जैव विविधता की दृष्टि से सबसे संपन्न है। उसके बाद है ओरिनोको, यह कोलंबिया व वेनेजुएला की महत्वपूर्ण नदी है और इसकी सहायक नदियां कैरोनी है। किसकी? ओरिनोको की। उसके बाद पराना, ये दक्षिणी अमेरिका की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। पराना नदी पर ब्राजील और पराग्वे की संयुक्त परियोजना के अंतर्गत इतुपी बांध निर्मित किया गया है। इतुपी बांध किस पे है? तो पराग्वे की संयुक्त परियोजना के अंतर्गत इतुपी बांध निर्मित किया गया है पराना नदी पर। उसके बाद है पराग्वे। पराग्वे की विशेषता है यह ब्राजील, पराग्वे व अर्जेंटीना से होकर गुजरती है। इसके तट पर पराग्वे देश की राजधानी अंसुसियन स्थित है। उसके बाद है कोलोराडो।
इसकी विशेषता है यह एंडीज पर्वत से मिलकर बाहिया ब्लांका की खाड़ी जो अटलांटिक महासागर में गिरती है, अर्जेंटीना में प्रभावित होती है। उसके बाद है प्रमुख खाड़ियाँ। सैन जॉर्ज की खाड़ी, इसकी अवस्थिति इसकी अवस्थिति पढ़ते हैं। ये जो है अर्जेंटीना के पूर्वी मतलब अटलांटिक महासागर में अवस्थित है। कौन? सैन जॉर्ज की खाड़ी। उसके बाद सैन मैंटिओस की खाड़ी, ये जो है बाल्देस प्रायद्वीप के उत्तर में अटलांटिक महासागर में अवस्थित है। गुआंक्विल की खाड़ी इक्वाडोर के पश्चिम प्रशांत महासागर में अवस्थित है और पेनास की खाड़ी जो है वो दक्षिणी चिली प्रशांत महासागर में अवस्थित है। तो ऐसे याद कर लेंगे, पेनास की खाड़ी प्रशांत महासागर और दक्षिणी चिली में प्रशांत महासागर, तो ऐसे तो आप लोग याद कर ही लेंगे। उसके बाद है जलवायु तथा वनस्पति। तो विषुवत रेखा के समीप होने के कारण महाद्वीप की उत्तरी भाग में उष्णकटिबंधीय जलवायु उष्णकटिबंधीय जलवायु दशाएं पाई जाती है। यहाँ उष्ण तथा आर्द्र जलवायु होने से न केवल वर्षा की दर अधिक होती है बल्कि वर्षा वार्षिक तापांतर भी नग्न रहता है। वर्षा की अधिकता के कारण घनी वनस्पति का विकास हुआ है जिसे अमेज़न घाटी में सेलवास कहते हैं। इन वनों में बालसा नामक विश्व की सबसे हल्की लकड़ी पाई जाती है। दक्षिणी अमेरिका में अमेज़न नदी के उत्तर में विकसित होने वाली सवाना वनस्पति को ओरिनोको नदी द्रोणी में लानोस तथा दक्षिण में ब्राजील के मध्यवर्ती भाग में कैम्पोस कहते हैं। उत्तरी अर्जेंटीना और पश्चिमी पराग्वे के क्षेत्र में विकसित वनस्पतियों को ग्रॉन चाको कहते हैं। ग्रॉन चाको किसको कहते हैं? तो ये उत्तरी अर्जेंटीना और पश्चिमी पराग्वे में विकसित वनस्पति को कहते हैं। क्यूबेरेको ग्रॉन चाको वनों की प्रमुख पेड़ है जिसे कुल्हाड़ी जिसे कुल्हाड़ी तोड़ पेड़ भी कहा जाता है क्योंकि इसकी प्रकृति अत्यधिक कठोर है। एंडीज पर्वत के पूर्वी ढाल पर पाए जाने वाले वनों को मोंटाना कहते हैं। अर्जेंटीना व उरुग्वे के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान को पंपास कहते हैं। पंपास कहाँ का घास का मैदान है? तो अर्जेंटीना के, और ये शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र मैदान में होता है। उसके बाद है यहाँ के वनों में महोगनी, बलसा, कर्नोबा, सिनकोना, चिकिल आदि के वृक्ष मिलते हैं। कर्नोबा के मोम का उपयोग मोमबत्ती बनाने, फर्नीचर व जूते को पॉलिश करने में किया जाता है। अमेज़न नदी द्रोणी को रबर के वृक्षों का मूल स्थान माना जाता है। यहाँ पाए जाने वाले विचित्र वन्यजीवों को केंडोर, रिया व मकड़ा बंदर प्रमुख हैं। केंडोर विश्व का सबसे बड़ा शिकारी पक्षी है और रिया न उड़ सकने वाला पक्षी है। मकड़ा बंदर अपनी कालाबाजी के लिए प्रसिद्ध है। एनाकोंडा अमेज़न नदी बेसिन में पाए जाने वाला विशाल अजगर है।
ब्राजील व अर्जेंटीना में मक्का की कृषि की जाती है। ऐसा माना जाता है कि मक्का दक्षिण अमेरिका की मूल मूल फसल है। नकदी फसलों में कहवा, गन्ना, कोको और केला प्रमुख रूप से उत्पादन किया जाता है। कहाँ? ब्राजील में। ब्राजील में कहवा का उत्पादन बृहत स्तर पर किया जाता है। कहवा उत्पादन में ब्राजील विश्व का प्रथम स्थान है। कहवा उत्पादन में मतलब ब्राजील जो है विश्व का प्रथम स्थान है। उसके बाद है अमेजन बेसिन में पारा नदी के मुहाने पर स्थित बेलेम बंदरगाह रबर निर्यात की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। वेनेजुएला, त्रिनाद, त्रिदाद, त्रिनिदाद व टोबैगो द्वीप खनिज तेल भंडार की दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चिली की खान चुक्विक मांटा तांबे के उत्पादन हेतु विश्व प्रसिद्ध है। यही कारण है कि चिली को तांबे की राजधानी कॉपर कैपिटल कहते हैं। कॉपर कैपिटल किसको कहते हैं? चिली को। इसे याद रखिएगा, चिली को कॉपर कैपिटल के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यहाँ पर कॉपर की जो उत्पादन सबसे ज़्यादा, मतलब कॉपर सबसे ज़्यादा उत्पादन होती है। उसके बाद है महत्वपूर्ण देशों से संबंधित अन्य तथ्य। तो सबसे पहले इसमें ब्राज़ील है। ब्राज़ील लैटिन अमेरिका का सबसे बड़ा देश तथा विश्व में क्षेत्रफल व जनसंख्या की दृष्टि से पांचवां बड़ा देश है। यह चिली व इक्वाडोर को छोड़कर दक्षिण अमेरिका के सभी देशों से सीमा साझा करता है। यह विश्व का एकमात्र देश है जहां से विषुवत एवं मकर रेखाएं गुजरती है। तो विषुवत रेखा और मकर रेखा किस देश से होकर गुजरती है? तो वह ब्राजील से। इसे आप लोग याद रखेंगे, यह एकमात्र देश है जहां से ये दो रेखा गुजरती है। यहाँ सबसे बड़ा शहर साओ पालो, जो कि दक्षिणी गोलार्ध का सबसे बड़ा शहर है। साओ पालो में विश्व की सबसे बड़ी कहवा मंडी है। ब्राजील के सैंटोस बंदरगाह को कॉफ़ी बंदरगाह कहा जाता है। ब्राजील में स्थित कहवा के बड़े बड़े बागानों को यहाँ फजेंडा कहा जाता है। यहाँ पाए जाने वाले ब्राजील्स वृक्ष के नाम पर भी इस देश का नाम ब्राजील पड़ा। अर्जेंटीना क्षेत्रफल की दृष्टि से दक्षिण अमेरिका का ब्राजील के बाद दूसरा बड़ा देश तथा जनसंख्या की दृष्टि से ब्राजील व कोलंबिया के बाद तीसरे स्थान पर है। कौन? अर्जेंटीना। अर्जेंटीना के पंपास क्षेत्र में रोजारियो से बहिया ब्लांका तक के जिस क्षेत्र में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन होता है उसे गेहूं का अर्ध चंद्राकार क्षेत्र कहते हैं। अर्जेंटीना में ही शीतोष्ण मरुस्थल पेटागोनिया का सर्वाधिक विस्तार है। अर्जेंटीना के पशु फार्म को एक्टाशिया तथा पशुपालकों को ग्वाचो कहते हैं।
अर्जेंटीना के पूर्व में, पूर्व एवं ब्राजील के दक्षिण में अटलांटिक महासागर के किनारे उरुग्वे अवस्थित है। उरुग्वे की राजधानी मॉन्टेवीडियो में पहला विश्व कप फुटबॉल मैच खेला गया था। तो उरुग्वे की राजधानी कहाँ है? मॉन्टेवीडियो है और यहाँ विश्व कप पहला मैच खेला गया था। विश्व कप जो होता है वर्ल्ड मैच, सबसे पहले यहीं पे हुआ था। उसके बाद है उरुग्वे दक्षिण अमेरिका का एकमात्र ऐसा देश है जो सम, जो पूर्ण रूप से मकर रेखा के दक्षिण में स्थित है। तो मकर रेखा के दक्षिण में कौन सा देश स्थित है? तो उरुग्वे। चिली में विश्व का सबसे शुष्क स्थान आरिका अवस्थित है। यहाँ पर कलीजे के भंडार पाए जाते हैं जिसे नाइट्रेट युक्त उर्वरक प्राप्त होता है। बोलिविया तथा पराग्वे दक्षिण अमेरिका के दो स्थलरुद्ध देश हैं, अधिवासी स्थान है, जबकि सॉरी स्थलरुद्ध देश है। टियारा डेल प्यूंगो द्वीप में अवस्थित उसुइया विश्व का दक्षिणतम अधिवासी स्थान है, जबकि केप हॉर्न दक्षिण अमेरिका का दक्षिणतम बिंदु है। फ्रेंच गुआना का कौरू शहर फ्रांस का उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र है। फ्रेंच गुआना जो है ये कहाँ, किसका प्रक्षेपण केंद्र है? तो कौरू शहर का प्रक्षेपण केंद्र है फ्रेंच गुआना, इसे याद रखेंगे। अब है अगला द्वीप यूरोप महाद्वीप, इसके बारे में पढ़ते हैं। <coughs> सॉरी, प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहे जाने वाला महाद्वीप के क्षेत्रफल की दृष्टि से छठा सबसे बड़ा महाद्वीप है। कौन सा? यूरोप महाद्वीप। कैमा महाद्वीप है ये, छठा महाद्वीप है। उसके बाद है यूरोप का अधिकांश भाग समुद्री समकारी प्रभाव का अनुभव करता है, क्योंकि समुद्र का विस्तार इसमें आंतरिक भागों तक है। यूरोप के दक्षिणतम भाग में स्थित इटली और ग्रीस अपनी प्राचीन सभ्यताओं के लिए विश्व प्रसिद्ध है। वहीं इटली की मुख्य भूमि स्थित Vatican City Roman Catholic church का मुख्यालय पोप के निवास स्थान होने के साथ साथ विश्व का सबसे छोटा स्वतंत्र देश भी है। वेटिकन सिटी कहाँ है? तो इटली में। Alps, Pyrenees, Pennine, Apennine, Calabrian तथा बाल्कन पर्वत यूरोप की प्रमुख पर्वत श्रेणी है। तो यूरोप की प्रमुख पर्वत श्रेणी में कम से कम आप लोग अल्पस के बारे में याद रखिएगा, अल्पस, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है। उसके बाद कैटाब्रियन है, बाल्कन पर्वत है, इसे आप लोग याद रखेंगे। पूछा जाता है किस महाद्वीप में पड़ता है, तो यूरोप महाद्वीप में पड़ता है। उसके बाद है यूरोप में नॉर्वे के तट पर फ्योर्ड संरचना का विकास हुआ है। ये हिमानियों से निर्मित गहरी घाटियां हैं।
बेल्जियम, नीदरलैंड और लक्जमबर्ग को लो लैंड कंट्री, इसको निम्न भूमि का देश कहा जाता है। लो लैंड कंट्री और हिंदी में इसको निम्न भूमि का देश कहा जाता है। अब है स्कैंडिनेवियन देश, इसके अंदर कौन कौन आता है? तो आइसलैंड आता है, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क और फिनलैंड। ये जो है स्कैंडिनेवियन देश कहलाता है। और बाल्टिक देश में आता है एस्टोनिया, लिथुआनिया, लताविया। बाल्कन देश में आता है Serbia, Montenegro, Bulgaria, Romania, Albania, Greece, Slovenia, Croatia, Bosnia, Herzegovina, Macedonia, Kosovo. और आइबेरिया प्रायद्वीप में आता है स्पेन व पुर्तगाल देश स्थित है। ग्रेट ब्रिटेन में इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स मिलकर ग्रेट ब्रिटेन बनता है। यूनाइटेड किंगडम जो है वो ग्रेट ब्रिटेन और उत्तरी आयरलैंड मिलकर बनता है। तो भौगोलिक रूप से स्केटन, स्कैंडिनेवियन प्रायद्वीप में नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड को सम्मिलित किया जाता है, किंतु भाषा व संस्कृति के आधार पर डेनमार्क व आइसलैंड को भी शामिल किया जाता है। तो आई होप आप लोग यहाँ तक समझ गए होंगे। अब है भौगोलिक लक्षणों के आधार पर यूरोप महाद्वीप को निम्न भागों में वर्गीकृत किया गया है। एक मिनट, ठीक है, इसको पढ़ते हैं। उत्तरी पश्चिमी उच्च भूमि, इसका विस्तार फिनलैंड, नॉर्वे, स्वीडन, ब्रिटिश द्वीप समूह व आइसलैंड तक है। इस क्षेत्र में स्थित फिनलैंड को हजारों झीलों का देश तथा नॉर्वे को मध्यरात्रि के सूर्य का देश कहा जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिनलैंड को किस ना, किस उपनाम से जानते हैं? तो हजारों झीलों का नाम और मध्यरात्रि का सूर्य का देश किसको कहते हैं? नॉर्वे को। दोनों इंपॉर्टेंट है आपके लिए। उसके बाद है यूरोप के उत्तरी मैदान। उत्तरी पश्चिमी उच्च भूमि के दक्षिण में यूराल पर्वत से लेकर अटलांटिक महासागर तक उत्तरी मैदान का विस्तार है। अब है मध्यवर्ती उच्च भूमि। इस क्षेत्र में फ्रांस का मध्यवर्ती मैसिफ तथा जूरा पर्वत, स्पेन और पुर्तगाल का मेसेटा का पठार, जर्मनी का ब्लैक फॉरेस्ट आदि सम्मिलित है। इस क्षेत्र में यूरोप की महत्वपूर्ण नदियां का प्रवाह होता है। यूरोप की प्रमुख नदियां कौन-कौन सी है? तो राइन, रोन, एल्ब, वेस्तुला आदि, जिसमें राइन नदी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है अल्पाइन श्रेणी। अल्पाइन श्रेणी जो है यूरोप के दक्षिण में अल्पाइन पर्वत की श्रृंखला पाई जाती है। ये पर्वत नवीनतम मोड़दार पर्वत के उदाहरण है। इसका विस्तार अटलांटिक महासागर से कैस्पियन सागर तक है। आल्प्स पर्वत इसके मध्यवर्ती भाग में स्थित है। माउंट ब्लॉक जिसकी ऊंचाई कितनी है? 4807 मीटर। आल्प्स पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है, जबकि अन्य पर्वतों में पेरनीज, कॉन्केस प्रमुख है। ठीक है, इसको बढ़ते हैं। अब है यहाँ की जलवायु के बारे में पढ़ते हैं। कहाँ की? यूरोप की जलवायु के बारे में। तो पश्चिमी यूरोप में ब्रिटिश तुल्य जलवायु, मध्य व पूर्वी यूरोप में महाद्वीपीय जलवायु, दक्षिणी यूरोप में भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है। ठीक है, पश्चिमी तटों पर उत्तरी अटलांटिक प्रवाह, जिसको गर्म जलधारा बोलते हैं, के प्रभाव से तटीय क्षेत्रों में बर्फ का जमाव नहीं हो पाता है, जिसे जलयानों हेतु मार्ग वर्ष भर सुलभ हो जाता है। यूरोप के उत्तरी भागों में टुंड्रा वनस्पति के रूप में काई व लाइकेन का विकास हुआ है तथा टुंड्रा प्रदेश के दक्षिण में टैंगा वनस्पति के रूप में शंकुधारी वृक्षों का क्षेत्र पाया जाता है। टैंगा वनस्पति प्रदेश के दक्षिणतम से मिश्रित वन, वनों के रूप में शंकुधारी व पर्णपाती वृक्षों का विस्तार पाया जाता है। तो शंकु और पर्णपाती वृक्ष कहाँ मिला है? तो यूरोप, यूरोप महाद्वीप में पाया जाता है। ये, ये चीज़ याद रखेंगे आप लोग। उसके बाद यूरोप के दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र में शीतोष्ण घास के मैदान का विस्तार पाया जाता है, जिसे यूक्रेन में स्टेपी, हंगरी में पुस्टाज कहते हैं, जिसमें कि आपका स्टेपी बहुत इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है आपके लिए। तो यूक्रेन में स्टेपी व हंगरी और पुस्टाज, हंगरी में इसको पुस्टाज कहते हैं। कहाँ के घास का मैदान है? तो यूरोप के। उसके बाद है यहाँ की उपजाऊ मृदा के रूप में चरनोजम मिट्टी पाई जाती है। इस उपजाऊ क्षेत्र में गेहूं की विस्तृत खेती की जाती है। अब है यूरोप महाद्वीप की संसा-, संसाधन एवं कृषि कैसी होती है, इसके बारे में पढ़ते हैं। तो ये जो है यूरोप में सर्वोत्तम किस्म का कोयला जर्मनी के सार बेसिन व रूर प्रदेश, उत्तरी फ्रांस व बेल्जियम के सार बेसिन तथा यूके के मिडलैंड पहाड़ी, पेनाइन पहाड़ी, उत्तरी व दक्षिणी वेल्स के क्षेत्रों में पाया जाता है। यूक्रेन प्रमुख गेहूं उत्पादक देश है, जो विश्व का अन्न भंडार या रोटी का डलिया कहलाता है। तो यूक्रेन को क्या कहते हैं? रोटी के डलिया के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है वो सबसे ज़्यादा गेहूं उत्पादक देश है और यह विश्व का अन्न भंडार भी कहलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है। उपनाम तो आप भूलिएगा ही नहीं, क्योंकि हर एग्जाम, हर एग्जाम में एक ना एक उपनाम जरूर पूछा जाता है। कोई कंफर्म नहीं है कि यही चीज़ पूछा जाता है, लेकिन हाँ एक ना एक उपनाम जरूर होता है, तो इसे आप लोग याद रखेंगे। उसके बाद है इटली के लोम्बा, लोम्बार्डी मैदान में चावल का प्रमुख रूप से उत्पादन किया जाता है। यूरोप के भूमध्य सागरीय प्रदेश में सेब, अंगूर, जैतून, अंजीर, आड़ू और संतरे की खेती विशेष रूप से की जाती है। यूरोप में चुकंदर की खेती चीनी उत्पादन हेतु की जाती है। मत्स्य ग्रहण क्षेत्र के रूप में डोंगर बैंक व ग्रेट फिशर बैंक विश्व प्रसिद्ध है। अब है यूरोप महाद्वीप की प्रमुख नदियाँ, उसको पढ़ते हैं।
नदियाँ का नाम दिया है, प्रभावित राज्य और इसकी विशेषताएं दिए हुए हैं। तो पहला नदी है यूराल नदी और इसका प्रभावित राज्य जो है वो रूस और कजाकिस्तान को है और इसकी विशेषता यह यूरोप व एशिया की सीमा बनाती है। यूराल जो है यूरोप और एशिया की सीमा बनाती है और यह इसका प्रभावित क्षेत्र कौन कौन सा है? तो रूस और कजाकिस्तान। दूसरा है वोल्गा नदी और इसे प्रभावित क्षेत्र रूस है और इसकी जो विशेषताएं हैं यह यूरोप की सबसे लंबी नदी है। उसके बाद है बेस्तुला जिसका प्रभावित क्षेत्र पोलैंड है और वर्षा जो पोलैंड की राजधानी है वार्सा एवं लॉन्ड्रज इसके तट पर स्थित शहर है। अब है एल्ब। एल्ब जो है जर्मनी चेक गणराज्य इससे प्रभावित क्षेत्र है और इसकी जो विशेषता है तो इसके मुहाने पर जर्मनी का हैम्बर्ग शहर बंदरगाह स्थित है। इसके बाद है एस्प्री, इसकी प्रभावित शहर जर्मनी है और एल्ब की सहायक नदी है। इसके तट पर जर्मनी की राजधानी बर्लिन स्थित है। इसके बाद है रायन नदी। ये राइन नदी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। राइन नदी जो है Switzerland, Germany, Australia, Liechtenstein, France, Netherland इससे प्रभावित क्षेत्र है और इसकी विशेषताएं नीदरलैंड में इसके मुहाने पर रॉटरडम बंदरगाह स्थित है। यह यूरोप का सबसे व्यस्त अंतःस्थलीय जलमार्ग है। तो आपसे ऐसे इसके बारे में पूछा जाता है कि यूरोप का सबसे अंतर्व्यस्त स्थलीय जलमार्ग कौन सा है, तो यूरोप की जो राइन नदी है उसके बारे में पूछा जाएगा। उसके बाद है जर्मनी का बोन व स्विट्जरलैंड का बेसल शहर इसी के तट पर स्थित है। इसके पूर्व में जर्मनी का ब्लैक फॉरेस्ट तथा पश्चिम में फ्रांस का बोंजेस पर्वत अवस्थित है। यहाँ राइन नदी भ्रंश घाटियों से होकर गुजरती है। तो राइन नदी किस नदी से होकर गुजरती है? तो भ्रंश घाटी से होकर गुजरती है। उसके बाद है सीन। सीन से प्रभावित क्षेत्र फ्रांस है और इसके तट पर फ्रांस की राजधानी पेरिस स्थित है। उसके बाद है लायर नदी, इस पे प्रभावित क्षेत्र भी फ्रांस ही है और इसके तट पर स्थित नांटेन शहर फ्रांस में कागज उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। उसके बाद है टांगस। टांगस जो है स्पेन, पुर्तगाल इससे प्रभावित क्षेत्र है और इसके तट पर पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन स्थित है। साथ ही यह स्पेन एवं पुर्तगाल की सीमा भी बनाती है। इसके बाद है रोन नदी। रोन नदी जो प्रभावित क्षेत्र है वो स्विट्जरलैंड और फ्रांस है और इसके तट पर फ्रांस के लियोन एवं मार्सिल शहर स्थित है। उसके बाद है पो नदी। पो नदी जो है ये इटली शहर को प्रभावित करता है और यह इटली की सबसे लंबी नदी है। इसे इटली की गंगा भी कहते हैं। किसको? पो नदी को। टाइबर नदी ये भी इटली शहर में है। इसके तट पर विश्व का सबसे छोटा देश वेटिकन सिटी, इटली की राजधानी रोम स्थित है। उसके बाद है डेनब्यू। डेनब्यू जो है वो Germany, Australia, Romania, Bulgaria, Slovakia, Hungary, Ukraine, Croatia, Siberia और कुछ स्रोत के अनुसार मोल्डोवा भी है, देश भी इसमें शामिल किया गया है। इस क्षेत्र को प्रभावित करता है और इसकी जो विशेषताएं हैं, इसके तट पर वियना ब्राटिस्लावा, बुडापेस्ट, बेलग्रेड जैसे चार राजधानी शहर स्थित है। यह विश्व की सर्वाधिक नौ, कुछ स्रोत के अनुसार दस भी है, देशों से गुजरने वाली नदी है। यह हंगरी और Slovakia, Croatia, Serbia, Romania, Bulgaria देशों की राजनीतिक सीमा बनाती है। उसके बाद है निस्टर नदी। निस्टर नदी जो है यूक्रेन और मोल्डोवा प्रभावित करता है और यह मोल्डोवा की महत्वपूर्ण नदी है और यह मोल्डोवा नदी व यूक्रेन के मध्य लगभग सीमा बनाती हुआ काला सागर में गिरती है। उसके बाद है नीपर। नीपर जो है रूस, बेलारूस, यूक्रेन को प्रभावित करता है। इसका निकास काला सागर में होता है। उसके बाद है डॉन नदी और टेम्स नदी, इस दोनों के नदी के बारे में पढ़ते हैं। तो डॉन नदी जो है वो रूस को प्रभावित करता है और रूस का रोस्टोव नगर इसी के तट पर बसा हुआ है। उसके बाद है टेम्स नदी, इससे इंग्लैंड प्रभावित होता है और इसकी विशेषताएं हैं, इसके तट पर इंग्लैंड की राजधानी लंदन तथा ऑक्सफोर्ड व रीडिंग शहर स्थित है। उसके बाद है यूरोप की महत्वपूर्ण खाड़ियाँ, तो इसको इसी में कंप्लीट कर लेते हैं क्योंकि छोटा है। तो इसमें नाम, भाग और अवस्थित दिया हुआ है। तो यूरोप की महत्वपूर्ण खाड़ियाँ में है बोथा, बोथनिया की खाड़ी, इस कौन सा भाग बाल्टिक सागर में है और यह स्वीडन एवं फिनलैंड में स्थित है। उसके बाद है फिनलैंड की खाड़ी, यह बाल्टिक सागर में पड़ता है और इस, इस कहाँ अवस्थित है तो फिनलैंड एवं एस्टोनिया में। उसके बाद है रिंगा की खाड़ी, ये भी बाल्टिक सागर के भाग में आता है और लटविया एवं एस्टोनिया इस में अवस्थित है। उसके बाद है इंग्लिश चैनल, ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में है और यह फ्रांस व ब्रिटेन इसमें आता है। उसके बाद है बिस्के की खाड़ी, ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में है और फ्रांस, स्पेन इसमें अव-, इस, इसमें अवस्थित है। ये था हमारा यूरोप महादेश के महत्वपूर्ण खाड़ियों के बारे में पढ़े। तो ये आज के लिए इतना ही और इसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे महत्वपूर्ण देशों से संबंधित अन्य तथ्य। यहाँ से मेरा इस मतलब worldgeography का एक से दो वीडियो और आएगा, तो आप लोग इस वीडियो को देखें और इसका अगर पीडीएफ चाहते हैं तो आप लोग हमारे Telegram Channel से जुड़ जाएं, जिसका link मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां से जाके आप लोग ज्वाइन कर लें, जिसका मैं पीडीएफ डाल दी हूँ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।